हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-101 का UNIT 4 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम फारसी साम्राज्य के बारे में बात करेंगे। फारसी साम्राज्य का ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, अक्सर एग्जाम में इस चैप्टर से क्वेश्चंस बनकर आते हैं। चलिए हम चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा बेसिक इन्फॉर्मेशन जो आप सभी व्यूवर्स को, स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए MA History के बारे में, उसके बारे में बात करते हैं। अगर आप अभी जुलाई 2023 के अंदर में MA History के अंदर में एडमिशन ले रहे हो तो आपको पता होगा कि MA History का पूरा syllabus चेंज कर दिया जा चुका है। पहले जो MA History का कोर्स था वो एनुअल मोड के अंदर में अवेलेबल था, आप एनुअल मोड के अंदर में स्टडी करते थे, जहाँ पे साल में आपका एक बार एग्जाम होता था। अभी जो आप न्यू स्टूडेंट्स हो, जो जुलाई 2023 से एडमिशन करने वाले हैं, लेने वाले हैं या ले चुके हैं, उनको सेमेस्टर मोड के अंदर में स्टडी करने के लिए मिलेगा और आपका फर्स्ट सेमेस्टर का जो एग्जाम है वो दिसंबर में होने वाला है, जिसकी डेट शीट IGNOU की साइट पे कल अपलोड किया जा चुका है 25 जुलाई को। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो एक बार ज़रूर देख लें। अब देखो, new syllabus के अंदर में MA History को सेमेस्टर मोड के अंदर में डाला गया है, साथ साथ में कुछ नई बुक्स को ऐड किया गया है MA History के syllabus के अंदर में, और जो पुरानी बुक्स थी, जो सिमिलर बुक्स हैं, उसके अंदर में से कुछ चैप्टर्स को हटाया गया है, नए चैप्टर्स को ऐड किया गया है। जो चैप्टर्स फालतू थे या बहुत ज़्यादा लेंथी थे उसको छोटा किया गया है। जो बुक्स बहुत ज़्यादा बड़े थे, ठीक है, बहुत ज़्यादा लेंथी बुक थे, उनको दो पार्ट्स में बांटा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको नए syllabus की जो नए बुक्स हैं वो भी मार्केट के अंदर में कहीं भी अवेलेबल नहीं है और टाइम आपके पास कम है क्योंकि एग्जाम की डेट भी अनाउंस किया जा चुका है, जिसके कारण से यहाँ पे हम UNIT 4 के साथ स्टार्ट करने वाले हैं। देखो, आपको करना कैसे, स्टडी स्टडी करना कैसे है, कैसे स्टार्ट कर सकते हो आप स्टडी। आपको सबसे पहले करना क्या है, आपको new syllabus आपको जानना है कि आपका नया syllabus है क्या, जिसकी वीडियो मैंने पहले ही MHI-101 का डाल रखा है प्लेलिस्ट में, उसको जाके देख ले, जिससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि नया syllabus आपका ये है। अब देखो, new syllabus के अकॉर्डिंग में आप अपना new syllabus लो और पुरानी वाली कोई भी जो बुक है आपके आसपास में किसी स्टूडेंट के पास में हो, नहीं है तो आप सॉफ्ट कॉपी डाउनलोड कर लो ई ज्ञान कोश की साइट पे से, उसको लो। जो चैप्टर सिमिलर है, जो दोनों बुक्स के अंदर में है, पुराने वाले syllabus के अंदर में भी, नए वाले syllabus के अंदर में भी, तो आप नए वाले syllabus के अकॉर्डिंग में देख लो। अगर ये चैप्टर सिम, चैप्टर सिमिलर है तो उस चैप्टर को सबसे पहले स्टडी कर लो, उस चैप्टर को क्लियर कर लो। बाद में जो चैप्टर रह जाएंगे उसको मार्क करके रख लो, उसको जब बुक आ जाएगी मार्केट के अंदर में फिर हम उस चैप्टर को कवर करेंगे। उसी के अंदर में आपका जो सबसे पहला चैप्टर आता है UNIT 4 का फारसी साम्राज्य आता है, क्योंकि यूनिट फर्स्ट सेकंड थर्ड उसके अंदर में कुछ चेंजेस की गई हैं, जिसके कारण से अभी हम उनको नहीं कर सकते क्योंकि कोई भी हमारे पास सोर्स ऑफ स्टडी मटेरियल नहीं है। और जो फारसी साम्राज्य पुरानी बुक की बात करोगे तो चैप्टर नंबर 11 था, यहाँ पे हम यूनिट नंबर 4 के अंदर में पढ़ने वाले हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं फारसी साम्राज्य के बारे में। देखो, जब हम फारसी साम्राज्य के बारे में बात करते हैं तो फारसी साम्राज्य एक बड़ा और विकसित साम्राज्य के तौर पे जाना गया। इसके अंदर में पश्चिम एशिया, अनातोलिया और मिस्र के क्षेत्र शामिल थे।
फारसी साम्राज्य ऑलमोस्ट ढाई सौ वर्षों तक कायम रहा। फारसी साम्राज्य का जो अंत का श्रेय जाता है वो सिकंदर को जाता है। सिकंदर जैसे ही आक्रमण करता है 331 ईसा पूर्व में, उसके साथ ही साम्राज्य का पतन होता है, यहाँ पे अंत होता है। ये जो क्वेश्चन है कि सम्रा-, फारसी साम्राज्य का अंत किस प्रकार से हुआ, ये क्वेश्चन भी आपको आगे देखने के लिए मिलेगा। एग्जाम में अक्सर पूछा भी जाता है कि फारसी साम्राज्य का पतन किस प्रकार से हुआ, क्या चरण थे पतन के, ठीक है, पतन के प्रमुख कारण क्या थे, ये सारे कुछ आता है आपको क्वेश्चन के अंदर में। तो इसको भी हम आगे डिस्कस करने वाले कि किस प्रकार से अंत हुआ। देखो, ईरान के अंदर में सबसे पहले जो साम्राज्य स्थापना का जो श्रेय जाता है मेदियाइयों को जाता है। ईरान के जो सबसे पहले शासक थे वो मेदियाई माने जाते हैं। इसके बाद यहाँ पर जो अकामेदियाई थे वो आते हैं, इनको तक, इनका तख्ता पलट करते हैं और ईरान का जो विश्व स्तर पर बड़े साम्राज्य की स्थापना करते हैं। बड़े साम्राज्य की स्थापना कैसे करते हैं? तो अकामेदियाई क्या करते हैं, पश्चिम एशिया, अनातोलिया और मिस्र के क्षेत्र को मिलाकर एक बड़ा साम्राज्य की नींव रखते हैं, जिसके कारण से विश्व स्तर पर ईरान का जो एक है बड़ा साम्राज्य स्थापित हो जाता है। ठीक है, इसका श्रेय किसको जाता है? तो अकामेदियाइयों को जाता है। पर अगर कभी पूछा जाए कि ईरान के अंदर में सबसे पहला साम्राज्य किसने स्थापित किया, तो मेदियाइयों ने किया। और सबसे बड़ा साम्राज्य विश्व स्तर पर जो बड़े साम्राज्य की स्थापना किसने करी, तो अकामेदियाइयों ने किया, ये माना जाता है। उस समय विश्व का सबसे बड़ा राज्य के तौर पर जाना जाता था। ठीक है, जो अकामेदियाई थे उनका नाम, जैसे अभी आज हम पढ़ रहे चैप्टर फारसी साम्राज्य, अब फारसी साम्राज्य पढ़ा कैसे, तो अकामेदियाई जो रहने वाले थे मूल निवासी कहाँ के थे, तो परसा के थे या पर्सिया के थे, जिसके जो ईरान के एक फारस परसा का क्षेत्र था, जिसके कारण से उसे पर्सन पर्सियन एम्पायर, जैसे हम बिहार, मैं बिहार का रहने वाला हूँ तो हमें बिहारी बोलते हैं, तो सेम जो अकामेदियाई थे वो ईरान के परसा क्षेत्र से थे, जिसको पर्सिया भी बोला जाता था, और या फिर ईरान के अंदर में फरसा परसा बोला जाता था, जिसके कारण से धीरे धीरे समय के साथ में फारसी बन गया और इंग्लिश में इसे पर्शियन बोला जाता है। फारसी साम्राज्य या पर्शियन एम्पायर के तौर पे इस चैप्टर को हम बोलते हैं। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। देखो, जो आज हम पढ़ते हैं कि पर्शियन एम्पायर इस तरह विशाल था, इतना बड़ा था, इतने इस तरह के कार्य किया उसने, उसको ऑलमोस्ट उस जगह पे पहुंचने में पचास साल का समय लग जाता है और साम्राज्य को उस स्थिति में लाने का जो श्रेय जाता है वो साइरस महान और दायरस प्रथम को जाता है। ठीक है, इन दोनों ही शासकों को आपको पढ़ना पड़ेगा। जितने भी क्वेश्चन बनेंगे इन दोनों शासकों के इर्द गिर्द ही घूमेंगे। सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आपके आएंगे दारियस प्रथम से आएंगे, तो दारियस प्रथम और साइरस महान दोनों को आपको थोड़ा टाइम देकर अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, आगे मैं बात करूं साइरस महान के यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो देखो, यहाँ पे महान जो वर्ड है ना, कोई ऐसा नहीं किसी ने उपाधि दिया, ठीक है, कि इसने इसको बोल दिया, ये उपाधि लगा दिया, ऐसा नहीं था। जो इसके कार्य थे, जिस तरह से इसने साम्राज्य का विकास किया, जो साम्राज्य के लिए इसने जो कार्य किए, जो इसके लोग थे, उसने इसको बोला कि आप महान हो, ठीक है, जिसके कारण से इसको साइरस महान बोला जाता है, बाकी लोगों से अलग दिखाने के लिए कि बाकी से अलग है, इस सॉरी इसके कारण से इसको साइरस महान बोला जाता है।
साइरस ने इस साम्राज्य की नींव रखी, ठीक है। नींव रखने के लिए क्या किया उसने, तो मेदियाई जो शासक था, जो साइरस से पहले जो शासक था, उसको उन्होंने हटाया, तख्ता पलट किया उसका, अपदस्थ किया, तख्ता पलट किया। शासक कौन था इससे पहले, तो अगस्त गेश करके यहाँ पे शासक था, मेदियाई शासक था अगस्त गेश, जिसका अपदस्थ किया गया, तख्ता पलट किया गया, उसके सीट पे से उसको हटाया गया, जिसके बाद यहाँ पे साइरस महान जो था उस साम्राज्य का राजा बनता है, शासक बनता है। अब देखो यहाँ पे शासक उसको हटाने के लिए क्या किया, अगस्त गेस को हटाने के लिए क्या किया, तो कुलीन तंत्र, जो वहाँ का जो मेन कुलीन तंत्र था ना, जो अपर क्लास था, उसका सहयोग मिला। मतलब एक तरह से मान लो वहाँ पे धोखा किया गया, किसके साथ, अगस्त गेस के साथ में धोखा किया गया। अगस्त गेस को हटाने के लिए जो वहाँ का कुलीन तंत्र था, मेदियाई कुलीन तंत्र था, उसने किसका सहयोग दिया, साइरस महान का सहयोग दिया। साथ साथ में साइरस ने क्या किया, मेदियाई के कार्ली कबीले जो थे, जो कबीले संघ थे, उनका भी वहाँ पे सहयोग लिया। साथ साथ में उनको लालच दिया कि आपको क्या किया जाएगा, ये इकट्ठा किया जाएगा, एकत्रित किया जाएगा और राज्य के अंदर में रास्तव में दिया जाएगा, उसको शामिल किया जाएगा, राज्य के अंदर में लाया जाएगा, जिसके कारण से उन्होंने साइरस महान का समर्थन किया। देखो आप भारत के अंदर में भी कई बार हम देखते हैं कि जो भी आप पढ़ोगे पुराने, अगर आप पढ़ोगे फ्रीडम इंडिया पढ़ोगे, कुछ भी पढ़ोगे ना, स्ट्रगल इंडिया पढ़ो, कुछ भी कैसे भी बुक आप उठा के देख लो, तो आप देखोगे कि जो भी बड़े बड़े राजा थे जो अंग्रेजों से हार गए, तो कहीं ना कहीं क्या था कि उनके राज्य में धोखा किया गया राजा के साथ में, जो उनके सेनापति था, मंत्री था, या फिर कोई और घर परिवार का जो लोग था, वो किसी ना किसी तरीके से अंग्रेजों से मिला हुआ था, जिसके बाद अंग्रेज उस राजा को हराने में मतलब हरा पाया या फिर जो भी हुआ सक्सेसफुल हो पाया उसको राजा को हराने में। सेम चीज़ यहाँ पे अगस्त गेस के साथ भी देखा गया, जो वहाँ का कुलीन तंत्र था उसने साइरस महान का सपोर्ट किया, वहाँ का जो कार्ली कबीला था उसने साइरस महान का सपोर्ट किया। भले ही वहाँ पे अपने अपने मोटिव थे, पर यहाँ पे सपोर्ट के कारण से साइरस महान जीत पाया। अब देखो साइरस महान का जो सबसे पहला अभियान देखोगे तो अनातोलिया के खिलाफ होता है, सबसे पहला अभियान चलाया जाता है। उसके बाद फिर मेसोपोटामिया पे आक्रमण करता है। साथ साथ में जो साइरस उस समय बेबीलोनिया पर बेबीलोनिया पर भी आक्रमण करता है, और बेबीलोनिया का जो उस समय शासक होता है उसका नाम नेबोनिदस नाम का था। देखो यहाँ पे थोड़ा नाम जो है थोड़ा अजीब गरीब नाम आने वाला है, थोड़ा काम चला लीजिएगा अपना, ठीक है। तो नेबोनिदस करके उसका नाम था बेबीलोनिया के शासक का, जब साइरस उस पर हमला करता है। इसका जिक्र आपको कहाँ मिलता है, जो बेबो नेबोनिदस था उसके द्वारा जो वहाँ पे उस समय जो अभिलेख लिखे गए, ठीक है, तो उन अभिलेखों के अंदर में इस घटना का जिक्र मिलता है, ठीक है। पंद्रह पाँच सौ उनचालीस ईसा पूर्व में साइरस ने बेबीलोनिया पर आक्रमण किया और उस पर अपना अधिकार जमा लिया। इन सब का जिक्र आपको किस में मिलेगा, तो नेबोनिदस के जो अभिलेख लिखे गए उसके अंदर में इन घटनाओं का जिक्र देखने के लिए मिल जाता है। बेबीलोनिया पे कब्जा करने के बाद में मेसोपोटामिया, सीरिया, फिलिस्तीन, बेबीलोनिया के क्षेत्र में अकामेदियाई साम्राज्य के अंतर्गत आ जाते हैं और उसको सारे क्षेत्रों को अकामेदियाई के अंदर में मिलाकर एक बड़ा साम्राज्य स्थापित कर लिया जाता है। देखो अभी स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि जो जो पूरा ये फरसी पर, पर्शियन एम्पायर है वो कहाँ तक फैला हुआ है, तो पश्चिम एशिया, अनातोलिया और मिस्र का क्षेत्र शामिल है, ये मैंने बताया। अब देखो यहाँ पे जब नीचे साइरस आता है, ठीक है, यहाँ पे जैसे ही साइरस आया, साइरस आने के बाद क्या करता है, साइरस ने हमला करना स्टार्ट किया। सबसे पहले किस पे किया, तो सबसे पहले उसने करता है अनातोलिया पे हमला करता है, फिर उसके बाद मेसोपोटामिया पे आक्रमण करता है, और मेसोपोटामिया के बाद बेबीलोनिया पे जाता है। बेबीलोनिया का शासक कौन था, तो नेबोनिदस करके उसका शासक था, ठीक है। पाँच सौ उनचालीस में बेबीलोनिया पे बेबीलोनिया पे आक्रमण किया जाता है साइरस के द्वारा, और उसके बाद उस पर अपना अधिकार कर लिया जाता है। जैसे ही उस पर अधिकार होता है तो अब देखो पूरा जो अनातोलिया का जो अकामेदियाइयों का जो पूरा शासन था वो कहाँ पे पहुंच जाता है, तो मेसोपोटामिया आ जाता है, उसके अंदर में सीरिया आ जाता है, फिलिस्तीन आ जाता है, बेबीलोनिया का जो पूरा क्षेत्र था वो आ जाता है, और इन सभी को मिलाकर अकामेदियाई साम्राज्य की स्थापना की जाती है, ठीक है, समझ में आता है। अब देखो उसकी मृत्यु के पश्चात, उसकी मतलब किसकी भैया, यहाँ पे साइरस की बात कर रहा हूँ। साइरस की मृत्यु के बाद जो उसके बाद क्या होता है, पूरा जो साम्राज्य था कहाँ तक माना जाता है कि जब साइरस की मृत्यु हुई तो वो पूरा अकामेदियाई जो साम्राज्य था कहाँ तक था, तो हिंद कुश की सीमा तक था। हिंद कुश क्या है भैया, कमेंट करके बताइए, कितने लोगों को पता है हिंद कुश क्या है। हिंद कुश, हम सब हिंदुस्तान, और हिंद कुश क्या है, चलो हिंट दे दिया, आप बताओ हिंद कुश होता है क्या है। तो हिंद कुश की पहाड़ियों तक सीमित हो गया था, मतलब वहाँ तक पहाड़ियों तक पहुँचा दिया था। जब साइरस मरा तो जो अकामेदियाइयों का साम्राज्य का जो सीमा थी वो हिंदुकुश की सीमा से मिलती थी, हिंदुकुश की सीमा तक टच होता था, ये माना जाता है, ठीक है। साइरस की मृत्यु कब होती है, तो पाँच सौ उनतीस में ईसा पूर्व में साइरस की मृत्यु हो जाती है। अब साइरस की मृत्यु के बाद उसका पुत्र जो होता है जिसका नाम कैम्बिसिस, ठीक है, कैम्बिसिस करके उसका पुत्र का नाम होता है, वो यहाँ पर आ जाता है, वो शासक बनता है। और उसका जो शासनकाल देखोगे, टाइम पीरियड देखोगे तो पाँच सौ उनतीस से जब साइरस की मृत्यु होती है, पाँच सौ उनतीस से पाँच सौ बाईस तक पूरा ये शासक के तौर पे यहाँ पे रहता है। अब देखो साइरस की मृत्यु के बाद में जो उसका पुत्र होता है कैम्बिसिस, कैम्बिसिस क्या करता है, यहाँ पे पाँच सौ उनतीस में आता है और पाँच सौ बाईस तक शासक बना रहता है, ठीक है। पर इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं मिलता, इसके विषय में ज़्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं है पब्लिक डोमेन में, ठीक है। पब्लिक डोमेन में मतलब ये नहीं कह सकते कि बाकी छुपा के रखा गया, मतलब कोई उस तरह का सोर्स नहीं है जहाँ पे इसके बारे में चीज़ें पता चल सके कि ये किस प्रकार का शासक था। पर फिर भी कुछ चीज़ों से पता चलता है जो यूनानी साहित्य है, क्योंकि इसने यूनान को टारगेट किया, यूनान के ऊपर में हमला करने का कोशिश किया, ठीक है। तो यूनानी साहित्य के अंदर में इसको पागल सन की क्रूर शासक बताया जाता है, ठीक है। वो मन से मिस्र की जो परंपराएं थी उसका सम्मान नहीं किया, ये बताया जाता है। पर कई जगह पे इसको झुटलाया भी जाता है, क्योंकि मिस्र की जो चीज़ें थी उसको इसने एक्सेप्ट किया, उसको माना, उसको ग्रो करने में भी हेल्प करता है, कई जगह पे ये भी दिखाया गया है। तो यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट है, इतिहासकारों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट है। यूनानी साहित्य के अंदर में इसको पागल सन की क्रूर शासक के तौर पर बताया गया, और साथ साथ ये भी बोला गया कि जो मिस्र की जो परंपराएं थी, जो मिस्र की सभ्यता थी, परंपरा थी, उसको ये मानता नहीं था, एक्सेप्ट नहीं करता था, ठीक है। ईरान में इसकी स्थिति जो थी वो डगमता डगमता मतलब बेकार होती चली गई, ठीक है, डगमगा गया। डगमगाना मतलब ना गिरने लायक हो गया, क्योंकि इसके शासक चल नहीं पा रहा था और इसके राज्य के अंतर्गत विद्रोह का सामना करना पड़ा, ठीक है। विद्रोह के लिए क्या होता है कि जो अंतिम वर्षों के अंदर में अकामेदियाई जो राज्य था उसके राजनीतिक स्थिति संकटग्रस्त होती चली गई और इसके साम्राज्य के अंदर में विद्रोह स्टार्ट हो जाते हैं। विद्रोह के अंदर में देखा जाता है कि अंतिम विद्रोह के मुख्य अकामेदियाई अधिकारी थे, ठीक है। जो विद्रोह किया गया उसके अंदर में जो वहाँ के अकामेदियाई जो अधिकारी लोग थे, जो उच्च पद पर अधिकारी लोग थे, उन्होंने ही इसका विद्रोह किया। अंतिम विद्रोह के तरफ पर तौर पर उन्हें जाना जाता है, जिसका उल्लेख हमें सात सरदारों के विद्रोह के रूप में मिलता है, ठीक है। सात सरदारों के विद्रोह के रूप में हमें देखने के लिए मिल जाता है। कई बार क्वेश्चन अगर बन के आ जाए कि सात सरदारों का विद्रोह क्या है, तो जो कैम्बिसिस था उसको हटाने के लिए उसके खिलाफ जो विद्रोह था, उसके शासन के खिलाफ जो विद्रोह किया गया, जो उसके अकामेदियाई लोगों के जो अकामेदियाई लोगों के जो अधिकारी लोग थे उनका जो विद्रोह था, ठीक है, जिसको अधिकारी विद्रोह भी बोलते हैं, तो उसको सात सरदारों के विद्रोह के तौर पे जाना गया, ठीक है, जो कैम्बिसिस को हटाने के लिए किया गया था। जिसके बाद जो सात सरदारों को जो नेता था कौन था, तो दारिस प्रथम को उसका नेता माना जाता है। देखो जो पहला वाला मैंने वीडियो बनाया था ना, जब फारसी साम्राज्य का चैप्टर नंबर इलेवन का पुराने वाले syllabus के अंदर में, तो बाई मिस्टेक मैंने बोल दिया था कि दारिस प्रथम क्या है, कौन है, तो कैम्बिसिस का पुत्र है। जबकि यहाँ पे नॉर्मली ये रहता है कि जो विद्रोह किया जाता है कैम्बिसिस के खिलाफ में, ठीक है, उसके बाद जो दारिस प्रथम आता है वो वहाँ पे उस विद्रोह को लीड कर रहा होता है। सात सरदारों के अंदर में दारिस प्रथम उस विद्रोह को लीड कर रहा होता है और यहाँ पे उसको लीडर के तौर पर जाना जाता है दारिस प्रथम को। देखो यहाँ तक तो मैंने आपको करवाया, यहाँ पे दो शासक का मैंने करवा दिया आपको वीडियो, ठीक है। अभी मेरा टाइम थोड़ा जा रहा है, ठीक है, मुझे आगे काम के लिए निकलना पड़ेगा, तो आगे के जो वीडियोस हैं वो मैं अगले पार्ट में करवाने वाला हूँ। यहाँ तक हम कैम्बिसिस तक पढ़ चुके हैं, आगे के हम पार्ट में पढ़ेंगे दारिस प्रथम को, ठीक है। दारिस प्रथम के बाद जो दारिस का पुत्र आता है, ठीक है, जेरेक्स, उसको हम पढ़ेंगे। साथ साथ में जेरेक्स को हम पढ़ने के साथ साथ हम पढ़ेंगे फारसी साम्राज्य को, कि फारसी साम्राज्य था किस प्रकार का, ठीक है, पर्शियन एम्पायर किस तरह का था और इस समय में कौन कौन से क्षेत्र पर्शियन एम्पायर के अंदर में आते थे, अगर आज के अनुसार देखा जाए तो उसको भी देखेंगे। साथ साथ में स्टेप्स की व्यवस्था क्या थी, सत्रपी सत्रपियों की व्यवस्था क्या थी, ठीक है, इसको भी हम देखेंगे, जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, कई बार एग्जाम में आ आया जाता है। आर्थिक गतिविधियां किस प्रकार की थी, ठीक है, फारसी साम्राज्य के अंदर में आर्थिक गतिविधियां क्या किया गया, इसके बारे में भी जानेंगे, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। साथ साथ में भाषा को विकसित करने के लिए क्या नीति बनाया गया, किस तरह से भाषा भाषा को विकसित किया गया, लैंग्वेज को विकसित किया गया, ये भी हम देखने वाले हैं, ठीक है। तो ये सारा कुछ हम पढ़ने वाले हैं, ये पूरा आपका आने वाला है। अभी तो हमने सिर्फ दो शासक के बारे में पढ़ा है, एक तरह से मान के चलो ये इंट्रोडक्शन था थोड़ा सा, ठीक है। इसके बाद जो आपका अगला पार्ट होगा, आपका सेकंड पार्ट होगा, उसके अंदर में हम इसको डिटेल से पढ़ने वाले हैं और सही से इसको क्लियर करेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आया। अगर किसी स्टूडेंट को कोई डाउट हो, कन्फ्यूजन हो तो कमेंट करके पूछ सकता है।
और अगर आपका सपोर्ट मिलेगा, अच्छे से आप हमें सपोर्ट करोगे, The E Nub को सपोर्ट करोगे, लाइक शेयर सब्सक्राइब करोगे, अपने दोस्तों तक हमारी वीडियो पहुंचाओगे, तो हम और अच्छे से मेहनत करके और अच्छे से वीडियो बना पाएंगे, ठीक है, और आपके तक लेकर आ पाएंगे। एक चीज़ और मैं यहाँ पे बोलूँगा कि लास्ट ईयर का जो syllabus था उसके अंदर में हम नोट्स तो नहीं दे पा रहे थे, ठीक है, और इस बार हम ट्राई करेंगे कि हर चैप्टर का आपको नोट्स भी अवेलेबल करवाएं। जैसे आप जो पीडीएफ देख रहे हो अभी आपके स्क्रीन पे जो पूरा चल रहा है, एक तरह से मान के चलो फारसी साम्राज्य का पूरा नोट्स है। जैसे ही ये चैप्टर खत्म होगा आपको नोट्स टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप से आप ले सकते हो, ठीक है, आपको व्हाट्सअप ग्रुप में मिल जाएगा। व्हाट्सअप ग्रुप से ज्वाइन करने के लिए आप कमेंट कीजिएगा, मैं वहाँ पे लिंक दे दूँगा, उसके बाद आप व्हाट्सअप ग्रुप से भी ये नोट्स ले सकते हो। तो यहाँ पे हम अपना वीडियो एंड करते हैं। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. मिलते हैं अगले पार्ट के अंदर में। Bye bye, take care, all the best.